हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ VEG spring roll की रेसिपी। इसको अब घर पे बनाना बहुत ही आसान है और देखिए ये कितने क्रिस्पी बने हैं। तो आप लोग वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक जुड़े रहिएगा। मैं आपको आगे बताऊँगी कि इसको हेल्दी और क्रिस्पी बनाने के क्या टिप्स और ट्रिक्स हैं। तो बिना कुछ देर किए हुए चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने वन कप मैदा लिया है और इसको और हेल्दी बनाने के लिए मैंने गेहूँ का भी आटे का यूज़ किया है। आप चाहें तो दोनों में से कोई एक चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और ये मोइन के लिए थोड़ा सा तेल डाला है। तो मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया, आप घी भी डाल सकते हैं। और बस इसका एक टाइट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, एक टाइट डो लगाएँगे जिससे कि ये क्रिस्पी बनेंगे। बस इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक टाइट डो लगा लेंगे और थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे रख देना है। चलिए दूसरी तरफ़ फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने मैगी को बॉयल करने के लिए रख दिया है। जी हाँ, मैं फिलिंग में मैगी का भी यूज़ करेंगे और थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे क्योंकि ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी इससे मैगी डालने से और टेस्ट भी दुगना हो जाएगा। आप इसको मैगी वेजी रोल भी बोल सकते हैं। तो चलिए देखिए, अब हमारी मैगी अच्छे से बॉयल हो चुकी है और इसको अब हम लोग स्टेन कर लेते हैं। और दूसरी तरफ़ एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लेकर यहाँ पर इस हरी मिर्च डालेंगे। या दो से तीन हरी मिर्च मैंने यूज़ करी है और एक मीडियम साइज़ की प्याज को फाइन चॉप करके बस थोड़ी देर के लिए फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है। और ये शिमला मिर्च यहाँ पे डाल देंगे। आप चाहें तो अपने टेस्ट के हिसाब से जो भी आपको सब्जियाँ डालना चाहें डाल सकते हैं। और मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसमें गाजर और मटर वगैरह जो भी यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। घर पर बनाने से यही एक ऑप्शन अच्छा रहता है कि आपने मनपसंद की सब्जियाँ इसमें डाल सकते हैं। और नमक मैं पहले ही इसमें ऐड कर चुकी हूँ। और बस इसको थोड़ी देर कुक करते हुए बॉयल मैगी अब इसमें ऐड कर देंगे। और यहीं पर ही सारी सॉस डालेंगे। मैंने यहाँ पे शेजवान सॉस वन टीस्पून के करीब लिया है और ये सोया सॉस डाली है। आपने हिसाब से जो सॉस आपको पसंद है वो डाल सकते हैं। चिली सॉस भी डाल सकते हैं यहाँ पे, वो सब आपके टेस्ट के ऊपर है, आपको जो पसंद वो डालें। ये वन टीस्पून टमाटो सॉस का यूज़ किया है। तो सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और एक अच्छी फिलिंग तैयार कर लेंगे। और लास्ट में इसमें थोड़ी धनिया डाल देंगे। बस अब ये तैयार हो गई है और इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे जिससे ये ठंडी हो जाए। तो मैंने यहाँ एक प्लेट में इसको फैला के रख दिया जिससे जल्दी ठंडी हो जाएगी। और यहाँ पे देखिए आटा भी मेरा सेट हो चुका है।
अब इसकी छोटी छोटी लोइयाँ, जिस हिसाब से आप जितना बड़ा रोल चाहते हैं, उस हिसाब से आप लोई ले सकते हैं। तो देखिए मैं इसको कैसे बना रही हूँ। बस इस तरह से आपको पहले एक रोटी जैसा बना लेना है और जो फिलिंग आपने बनाई है, बस इसको इस तरह से रख के बीच में इस तरह से दोनों साइड से फोल्ड कर देंगे। बहुत ही सिंपल होता है और बहुत ही इजी होती है और घर पे तैयार की तो बहुत ही हेल्दी भी होती है। तो मैं यही प्रेफर करूँगी कि आप लोग घर पर ही बनाएँ इसी तरीके से। और बस यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड लगा लेंगे जिससे कि ये खुले ना, चिपक जाए अच्छे से। तो देखिए इस तरह से आप तैयार कर लीजिएगा और इसको सब तैयार हो जाएगा तो थोड़ी देर के लिए आप रख दीजिएगा, फ़ौरन फ्राई नहीं करिए, उससे अच्छे से सेट हो जाता है। तो मैं यहाँ पर आपको एक रोल और बना के दिखा देती हूँ। बस इसको साइड से आपको फोल्ड करना है जिससे कि ये फ्राई करने पे खुले नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और बस इस तरह से फोल्ड करते हुए और साइड में पानी लगा के इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे, बस इस तरीके से। तो आप लोगों को इस तरह से सारे रोल तैयार कर लेने हैं और थोड़ी देर रेस्ट पर रख देंगे जिससे कि अच्छे से सेट हो जाए। चलिए अब इसको हम लोग फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए ऑयल हो चुका है और यहाँ पर एक एक करके डालेंगे, एक साथ मत डालिएगा वरना फ्राई करने में प्रॉब्लम आती है, ठीक से ये फ्राई नहीं हो पाएंगे और पलटने में भी प्रॉब्लम आएगी। तो जितने पैन में आ सकें आसानी से उतना ही डालना है। और यहाँ पे हम लोगों को फ्लेम जो है वो मीडियम रखनी है। एक बार इसको ऑयल को गर्म करने के बाद इसको हम लोग मीडियम कर देंगे फ्लेम को। देखिए अब ये अच्छे से कुक हो गए हैं। हाई फ्लेम करने पे मतलब अंदर से कुक अच्छे से नहीं हो पाते, इसलिए आप लोग इसको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करिएगा। देखिए अब ये सब फ्राई हो गए हैं और बाकी बचे जितने हैं उनको हम लोग एक एक करके फ्राई कर लेते हैं। तो चलिए अब दूसरा बैच भी फ्राई हो गया है, अब उसको भी हम लोग निकाल लेते हैं। और आप लोग जब निकालिएगा तो इसी तरह से एक छन्नी में निकालिएगा, वरना ये बहुत ज़्यादा फिर सौगी हो जाएंगे। फिर थोड़ी देर बाद इसको हम लोग प्लेट आउट कर लेते हैं। तो देखा फ्रेंड्स, इसको बनाना कितना इजी था और ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी भी बने हैं। देखिए इसकी आवाज़ आपने सुनी है। और ये मैं आपको एक कट करके भी दिखाती हूँ, ये अंदर से भी बहुत अच्छे से कुक हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड कितने यमी लग रहे हैं। अब आप लोग इसको टमाटो सॉस के साथ या ग्रीन चटनी के साथ एंजॉय करिए। तो आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। और जो व्यूवर्स नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करिए। तो जल्दी मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।